हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर सिक्स वर्ग और वर्गमूल प्रश्नावली 6.1 से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और सिक्स सॉल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, निम्न प्रतिरूप का अवलोकन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। तो हमें ये जो प्रतिरूप दिया गया है, हमें पहले इसका अवलोकन करना है, मतलब समझना है ये किस तरह से लिखा है और फिर इन रिक्त स्थानों को, ये जो खाली स्थान है, इन्हें भरना है। तो देखिए समझते हैं कैसे लिखा है। देखिए यहाँ लिखा है ग्यारह का वर्ग बराबर एक सौ इक्कीस, फिर एक सौ एक का वर्ग बराबर एक जीरो दो जीरो एक, फिर एक जीरो एक जीरो एक का वर्ग बराबर एक जीरो दो जीरो तीन जीरो दो जीरो एक। अब हम समझेंगे कि इनका वर्ग ये किस प्रकार लिखा हुआ है। देखिए ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस इन्होंने कैसे लिखा है, देखिए एक है तो यहाँ भी एक है, फिर ये जो दूसरा एक है इसको इन्होंने क्या कर दिया है, दो कर दिया है। उसके बाद दो से बैक जाएं हम, दो से बैक जाएंगे तो क्या है एक, और वो एक कहाँ लिख दिया है, यहाँ लिख दिया है, ठीक है। फिर ऐसे ही देखिए एक जीरो एक का वर्ग इसे कैसे लिखा है, देखिए यहाँ एक है तो यहाँ भी एक है, फिर उसके बाद जीरो है तो यहाँ भी जीरो है, फिर जो ये दूसरा वाला एक है इसको इन्होंने क्या कर दिया है, दो कर दिया है। फिर उसके बाद दो से बैक जाएं, दो से बैक जाएंगे तो क्या है, ज़ीरो एक, वो ज़ीरो एक यहाँ लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका वर्ग ये किस तरह लिखा है इन्होंने, देखिए यहाँ एक है तो यहाँ भी एक है, फिर यहाँ ज़ीरो है तो यहाँ भी ज़ीरो है, फिर जो ये दूसरा एक है इसको इन्होंने क्या कर दिया है, दो कर दिया है, फिर ज़ीरो है तो फिर ज़ीरो लिखा है। उसके बाद ये तीसरा एक है तो इस तीसरे एक को इन्होंने क्या कर दिया है, तीन कर दिया है। उसके बाद तीन से अगर हम बैक जाएं तो क्या है, ज़ीरो दो ज़ीरो एक, तो वो ज़ीरो दो ज़ीरो एक यहाँ लिख दिया है, ठीक है। तो अब इसी तरह इसका वर्ग हम यहाँ करेंगे तो यहाँ क्या आएगा, तो देखिए यहाँ पर अब हम लिखेंगे, देखिए एक है तो यहाँ भी क्या आएगा, एक आएगा, फिर ज़ीरो है तो ज़ीरो आएगा। अब ये जो दूसरा एक है इसको हम क्या कर देंगे, दो कर देंगे, तो यहाँ क्या आ जाएगा, दो। फिर उसके बाद ज़ीरो है तो यहाँ भी क्या लिख देंगे हम, ज़ीरो लिख देंगे। फिर ये जो तीसरा एक है इसको हम क्या कर देंगे, तीन कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, ज़ीरो, तो यहाँ भी क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। फिर देखिए ये जो चौथा एक है अब इसे हम क्या कर देंगे, चार कर देंगे, ठीक है। अब चार से हम बैक चलेंगे, चार से बैक देखिए क्या है, ज़ीरो तीन ज़ीरो दो ज़ीरो एक, तो वो हम यहाँ लिख देंगे ज़ीरो तीन, फिर ज़ीरो, फिर दो, फिर ज़ीरो और फिर एक, ठीक है। तो हमने इसका जो है ये रिक्त स्थान भर दिया। अब देखिए अब हमें बताना है कि यहाँ क्या आएगा, अब हमने हमें ये रिक्त स्थान भरना है। तो देखिए अब अगर हम देखें तो यहाँ हम दो तक गए हैं, ठीक है, दो तक गए हैं, उसके बाद तो ये बैक ही हो रहा है, बैक होकर ये लिखा हुआ है। तो वैसे हम कहाँ तक गए हैं, दो तक गए हैं। तो दो तक गए हैं तो यहाँ कितने एक हैं, दो एक हैं, ठीक है। फिर यहाँ हम देखिए तीन तक गए हैं तो यहाँ कितने एक हैं, एक दो तीन, तीन एक है और उन सबके बीच में एक एक ज़ीरो है, ठीक है। अब इसको देखिए हमने यहाँ लिखा हुआ है इसका, यहाँ हम कहाँ तक गए हैं, चार तक गए हैं, तो कितने एक है यहाँ पर, एक दो तीन चार एक है और सबके बीच में एक एक ज़ीरो है। अब यहाँ देखिए हम कहाँ तक गए हैं, यहाँ हम पाँच तक गए हैं, तो पाँच तक गए हैं तो यहाँ कितने एक होंगे, पाँच एक होंगे और उन सबके बीच में क्या होगी, ज़ीरो होगी। तो देखिए हमने लिख दी यहाँ पर पाँच एक, एक दो तीन चार, पाँच एक लिख दिया, उन सबके बीच में एक एक ज़ीरो, ठीक है। तो ये था question number five. Next question number six देखिए। सिक्स क्वेश्चन है, दिए गए प्रतिरूप का उपयोग करते हुए लुप्त संख्याओं को प्राप्त कीजिए। तो हमने इस प्रतिरूप का उपयोग करते हुए यहाँ पर कौन सी संख्याएँ आएंगी वो बताना है, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, एक का वर्ग जमा दो का वर्ग जमा दो का वर्ग बराबर है तीन का वर्ग। फिर लिखा है दो का वर्ग जमा तीन का वर्ग जमा छः का वर्ग बराबर है सात का वर्ग। फिर लिखा है तीन का वर्ग जमा चार का वर्ग जमा बारह का वर्ग बराबर है तेरह का वर्ग। अब ये समझते हैं ये लिखे कैसे हैं। देखिए एक का वर्ग जमा दो का वर्ग लिखा है, ठीक है। अब देखिए एक को मैं दो से गुणा करूँ तो क्या आएगा, दो, तो यहाँ इन्होंने क्या लिखा है, दो, ठीक है। ऐसे ही देखिए दो को मैं तीन से गुणा करूँ, दो को तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, छः, तो यहाँ क्या लिखा है, छः। फिर ऐसे ही मैं तीन को चार से गुणा करूँ, तीन को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा, बारह, तो यहाँ क्या लिखा है, बारह। तो फिर देखिए यहाँ क्या आएगा, चार को पाँच से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, बीस आएगा, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा, बीस। तो हम लिख लेंगे कि यहाँ पर क्या आएगा, बीस आएगा। तो हमने यहाँ पे लिख लिया बीस। अब आगे देखिए पाँच का वर्ग जमा डैश, अब हमें बताना है यहाँ क्या संख्या आएगी। तो देखिए यहाँ पे क्या है, तीस का वर्ग है, तो मैं पाँच को किससे गुणा करूँगी तो तीस आएगा, तो पाँच को छः से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, तीस आएगा। इसका मतलब यहाँ क्या आएगा, छः का वर्ग। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो संख्याएं थी वो कैसे आ रही थी, इन दोनों संख्याओं को गुणा कर कर आ रही थी वो संख्या। जैसे चार को पाँच से गुणा कर रहे थे तो क्या आ रहा, बीस आया। तो यहाँ पर जो है हम पाँच को किससे गुणा करेंगे कि तीस आया, पाँच को छः से गुणा करेंगे तो तीस आ जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए छः का वर्ग जमा सात का वर्ग, अब हमें बताना है यहाँ क्या आएगा। तो छः को किससे गुणा करेंगे, सात से गुणा करेंगे, छः को सात से गुणा करेंगे क्या आएगा, बयालीस। तो यहाँ क्या आएगा, बयालीस का वर्ग।
तो हमने यहाँ पे लिख दिया बयालीस का वर्ग। उसके बाद देखिए आगे उन्होंने पूछा है कि यहाँ कौन सी संख्या आएगी। तो अब अगर हम देखें तो देखिए दो के बाद तीन, फिर छः के बाद सात, बारह के बाद तेरह, फिर यहाँ बीस आया था, बीस के बाद इक्कीस, तीस के बाद इकतीस। अब यहाँ क्या आया था देखिए हमने देखा यहाँ बयालीस आया था, तो बयालीस के बाद यहाँ क्या आएगा तिरतालीस, तो यहाँ क्या आ जाएगा तिरतालीस। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.